Hello friends, welcome to my channel education with Gaurav. मेरे इस चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम मेरे चैनल के ऊपर हम uttrakhand lecturer screening exam की तैयारी कर रहे हैं और दोस्तों इसी सीरीज़ में हम जीएस को पढ़ रहे हैं फ्रेंड्स। और बाकी जो सब्जेक्ट हैं, टॉपिक्स हैं, वो मैं पढ़ा चुका हूं फ्रेंड्स। और आज की वीडियो के अंदर जो है हम मिडिवल हिस्ट्री को डिस्कस करेंगे, ठीक है। इससे पहले मैं ऑलरेडी तीन वीडियो जो है वो हिस्ट्री के ऊपर बना चुका हूँ। शॉर्ट शॉर्ट तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ क्योंकि अब टाइम उतना ज़्यादा नहीं है, तो जितना भी हो सकता है उतना मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के अंदर जो है हम जो है मध्यकालीन जो भारत है उस पर पढ़ेंगे, जिसमें हम भारत के ऊपर विदेशी जो आक्रमण हुए उस कौन कौन से आक्रमण हुए, उसके बाद किस प्रकार से दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई और दिल्ली सल्तनत में क्या क्या चीज़ें हुई, ये सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए और अगर अभी भी आप लोग जो है नोट्स या टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो अभी भी काफ़ी दिन है, तो आप लोग ले सकते हैं और उसके माध्यम से अपनी तैयारी को और तेज़ कर सकते हैं। तो आप मुझे इस whatsapp नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए। उसके अलावा uttrakhand Lt की जो तैयारी के लिए टीचिंग एप्टीट्यूड है उसके भी नोट्स मेरे पास अवेलेबल हैं, तो अगर आप लोगों को वो भी चाहिए तो आप मुझे इस whatsapp नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मैं बता दिया जाएगा कि नोट्स किस प्रकार से मिलेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और मेरा जो telegram group है उसको भी ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं डाल दूंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन हम शुरू करते हैं। और जैसे कि मैंने बताया आज हम जो है वो मध्यकालीन भारत को शुरू करेंगे, जिसमें हम विदेशी जो आक्रमण है उसको सीधा सीधा पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के अब हम शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। और आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए, स्किप मत करना, स्किप करोगे तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। और फ्रेंड्स साथ के साथ जो भी नए यूजर्स आ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और यहाँ पर क्योंकि आपको रेगुलर यहाँ पर पढ़ाई होने वाली है तो इसलिए इस चैनल से जुड़कर आपका फ़ायदा ही होगा, नुकसान कुछ नहीं होगा दोस्तों, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने बात किया, हम बात करने वाले हैं मध्यकालीन भारत मिडिवल इंडिया की, ठीक है। तो मिडिवल इंडिया में सबसे पहले हम देखेंगे कि भारत के ऊपर जो प्रथम जो विदेशी आक्रमण था वो किस प्रकार से हुआ और वो कैसे हुआ, ठीक है। तो जो पहला विदेशी आक्रमण था दोस्तों वो था मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा। और ये कब हुआ? ये पहला कैसा, पहला अरब मुस्लिम आक्रमणकारी माना जाता है, ठीक है ना, जिसने कि कब आक्रमण किया था? 712 ईस्वी में, और सिंध और मुल्तान को इसने जीत लिया था, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस टाइम पर जो है यहाँ पर जो सिंध था उसका जो शासक था वो कौन था? दाहिर था, जो कि एक ब्राह्मण वंशी राजा था दाहिर, ठीक है ना। तो ये याद रखना आपने कि पहला जो आक्रमणकारी है जो कि अरब अरब मुस्लिम आक्रमणकारी था वो कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, जिसने 712 ईस्वी में जो है भारत के ऊपर आक्रमण करके मुल्तान और सिंध को जीत लिया था। ओके, इतनी सी बात है। अब जो नेक्स्ट आएगा वो आएगा तुर्क, क्योंकि तुर्कों ने इसके बाद जो है वो शासन किया। तो प्रथम जो तुर्क आक्रमणकारी था वो 986 ईस्वी में जो है गजनी का शासक था, जिसका नाम था सुबुक्तगीन, ठीक है ना।
और सुबुक्तगीन अपने जो पिता है उसकी मृत्यु के बाद उन्नीस सौ उसके सत्तानवे में जो है वो गजनी के अपने सिंहासन पर बैठना, बैठा था, ठीक है। तो गजनी कहाँ पर है? ये अफगानिस्तान के अंदर है। तो फ्रेंड्स जो गजनी की गद्दी है उस पर बैठा सुबुक्तगीन अपने पिता की मौत के बाद, ठीक है। और अब आगे हम देखते हैं कि जो महमूद गजनवी है, जो कि सबसे फेमस जो है आक्रमणकारी माना जाता है, वो है महमूद गजनवी, जो कि था किसका? सुबुक्तगीन का पुत्र, ठीक है। तो कब बैठा? नौ सौ सत्तानवे ईस्वी में जो है गद्दी पर बैठा, कहाँ की? गजनी की गद्दी पर। और इसने जो है वो लगातार भारत के अंदर जो है वो अटैक किए, किसके लिए? लूटपाट और धन संपदा को अर्जित करने की दृष्टि से। महमूद गजनवी ने भारत पर 1000 से लेकर 1027 ईस्वी इसके बीच में इसने 17 बार जो है यहाँ पर अटैक किए, ठीक है ना, 17 बार आक्रमण किए। और यहाँ पर जो ये उद्देश्य था इनका अटैक का, वो यहाँ पर राज करना नहीं था, यहाँ पर इस्लाम का प्रचार भी करना नहीं था, बल्कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उद्देश्य जो था वो यहाँ से जो है धन को लूटना और जो एक मिडिल ईस्ट है वहाँ पर एक बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित करना उस पैसे की सहायता से, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने जो है वो यहाँ के मंदिरों में जो है वो सबसे ज़्यादा लूटपाट की, क्योंकि जो पैसा या जो धन संपदा होती थी वो मंदिरों में उस टाइम पर जनरली जो है रखी जाती थी, छुपाई जाती थी, तो इसीलिए इन्होंने मंदिरों पर आक्रमण किया, ठीक है ना। तो उसके बाद महमूद जो गजनवी था उसने 1025 में जो पंद्रहवां आक्रमण किया वो सबसे इसका फेमस आक्रमण माना जाता है, जो कि कहाँ पर हुआ? सोमनाथ मंदिर, गुजरात, ठीक है ना। यहाँ पर जो बहुत बड़ा एक खजाना था उस खजाने को जो है इसने लूटा, ठीक है। और यहाँ पर जो उस समय पर राजा जो शासन कर रहा था गुजरात में वो था चालुक्य राजा भीम फर्स्ट, ठीक है। तो बेसिकली जो राजा थे ये छोटे-छोटे हिस्सों में बटे हुए थे, इनकी जो शक्तियाँ थी वो संगठित नहीं थी, इस वजह से जो है ये इतनी आसानी से अटैक कर पाया, क्योंकि आपस में ही वो लोग लड़ते रहते थे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से फिर उसके बाद इसने आगे चलकर जो है 1027 में जो है क्या किया, अंतिम अपना आक्रमण किया। उससे पहले जो है आप जानते हैं कि इसने पंजाब का जो हिंदू शाही वंश था वहाँ पर जय जयपाल था एक शासक, उससे भी लड़ाई की, जिसे वैर हिंद पारलव की लड़ाई कहते हैं। 1001 में ये लड़ाई हुई, ठीक है ना। फिर ऐसे ही आगे भी जो है कई प्रकार की जो है लड़ाइयाँ चलती रही और 1000 जो है 25 में इसने प्रसिद्ध आक्रमण सोमनाथ पर किया और 1027 में इसका अंतिम आक्रमण था जो कि आगरा के निकट भेरा के दुर्ग पर था, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको याद रखनी है, अंतिम जो आक्रमण था वो 1027, ठीक है। अब इसकी जो उपाधि है वो क्या है, बुतस्किन। बुतस्किन का मतलब होता है मूर्ति तोड़ने वाला, मूर्ति भंजक की इसका मतलब भारतीय इतिहास के अंदर इसको मूर्ति भंजक या बुतस्किन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसने यहाँ पर आके बहुत सारे जो बुत हैं यानी कि जो मूर्तियां हैं वो तोड़वाई थी, ठीक है ना। क्योंकि इस्लामिक ये एक तरह से प्रचारक भी कह सकते हैं, लेकिन उसका मकसद मेनली लूटपाट करना था, तो उसने लूटा और जितना तोड़फोड़ हो सकती है वो भी किया, ठीक है ना। तो इतनी सी बात आपको समझ में आ गई। अब इसके दरबार में जो है कुछ फेमस लोग भी थे, तो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे कि आपका फिरदौसी हो गया, अल बरूनी हो गया, उतबी हो गया, ये जो फेमस इतिहासकार हैं ये इसके दरबार के अंदर स्थित थे, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको मोहम्मद गजनवी के बारे में पता होनी चाहिए, बस इतना काफ़ी है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं नोट में क्या है। गजनवी की जो मृत्यु है उसके पश्चात भारत को लगभग 150 वर्षों तक विदेशी आक्रमण से आज़ादी मिली रही, यानी 150 वर्षों तक उसके बाद कोई भी विदेशी आक्रमण नहीं हुआ यहाँ पर, खासकर मुस्लिम शासकों के द्वारा, ठीक है। उसके बाद फाइनली 1075 में आया मोहम्मद गौरी, ठीक है। तो मोहम्मद गौरी काफ़ी फेमस है, आप सब जानते हैं। 1075 से लेकर 1206 तक इसने शासन किया। और अफगानिस्तान में एक्चुअली में जो गजनी वंश था उसके पतन, उसका जो पतन हो गया, और जो गौरी है उसने अपने, गौरी एक्चुअली में कबीले का नाम था, तो गौरी, जो गौरी कबीला जो था उसने अपने आप की जो अपनी जो शक्ति थी उसको संगठित करना शुरू किया। और उस गौरी कबीले का जो सरदार था वो कौन था, मुजीनी, मुजीदून महमूद, मोहम्मद, ठीक है ना, मु, मुजी, मुइजुद्दीन मोहम्मद। तो मुइजुद्दीन जो मोहम्मद था उसी का नाम था मोहम्मद गौरी, ठीक है ना, क्योंकि वो गौरी नाम का जो कबीला था उसका सरदार था, ठीक है। तो अब जो ये मोहम्मद गौरी यहाँ पर आया है, इसका मकसद भारत में लूटपाट करना नहीं था, बल्कि यह भारत के अंदर मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना करने के मकसद से आया था, ठीक है। और 1075 में इसने पहला अपना आक्रमण कर दिया, कहाँ पर, मुल्तान के ऊपर, ठीक है। तो मुल्तान पर अपना आक्रमण किया, मुल्तान को जीत लिया। उसके बाद फिर गुजरात पर आगे जाके आक्रमण किया। फिर उसके बाद अठारह ग्यारह सौ उनासी ईस्वी में गौरी ने पेशावर पर आक्रमण किया, उसको जीता। अठारह सौ फिर ग्यारह सौ बयासी में सिंध पर आक्रमण किया, उसको जीता। ग्यारह सौ पचासी में सियालकोट पर आक्रमण किया, उसको जीता। ग्यारह सौ छियासी में लगभग पूरा का पूरा पंजाब जीतकर इसने गजनवी जो राजवंश है, इससे पहले जो था वो राजवंश जो चला आ रहा था उसकी समाप्ति यहाँ पर पूरी तरीके से कर दी, समझ गए। इस तरीके से ये आगे बढ़ता ही चला गया। और उस टाइम पर जो है दिल्ली में शासन कर रहा था कौन, दिल्ली अजमेर ये पूरा इलाका ये शासन कर रहे थे कौन, पृथ्वीराज चौहान थर्ड। तो पृथ्वीराज जो चौहान थर्ड था वो शासन यहाँ पर कर रहा था। तो फ्रेंड्स इसकी जो लड़ाई होती है किससे, आपका मोहम्मद गौरी से। तो जो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान है इनके बीच में जो लड़ाइयाँ हुई वो उसी को कहा जाता है तराइन का पहला युद्ध, ठीक है ना। तो तराइन का जो पहला युद्ध है वो फाइनली वो ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया, किसके बीच में, पृथ्वीराज चौहान और गौरी के बीच में, और जिसमें पृथ्वीराज चौहान जो है वो जीत गया, ठीक है ना। पृथ्वीराज चौहान ने गौरी को पूरी तरीके से परास्त किया। लेकिन फिर गौरी ने क्या किया, अगले साल ही तराइन के दूसरे युद्ध में पलटवार किया। इस बार वो पूरी तैयारी के साथ आया और उसने इस बार जो है वो गौरी की, गौरी जो है वो विजयी रहा और पृथ्वीराज चौहान की हार हुई। तो इस तरीके से दोस्तों इस जीत के साथ ही यानी तराइन के जो द्वितीय युद्ध है इसके साथ ही जो है दिल्ली के अंदर इस्लामी जो साम्राज्य है या मुस्लिम साम्राज्य है उसकी नींव पड़ी और उसकी शुरुआत हुई, आप कह सकते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से ये आगे बढ़ा। मुस्लिम साम्राज्य की नींव जो है वो मोहम्मद गौरी ने यहाँ पर डाल दी। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में जो गौरी है उसने गढ़वाल का जो गढ़वाल का जो कन्नौज का जो गहड़वाल राजा था जयचंद, उसके साथ जो है भी युद्ध लड़ा, ठीक है ना। तो गौरी और इसके बीच में जो युद्ध होता है उसको कहा जाता है आपका चंदावर का युद्ध, ठीक है। तो इसमें इसमें भी जो है गौरी जो है वो जीत गया, ठीक है। इस तरीके से गौरी जो है उसने आगे बढ़ता ही चला गया। उसके अलावा जो है इसने बहुत ज़्यादा यहाँ पर उत्पात भी मचाया है गौरी ने। यहाँ पर जो उसका जो सेनापति था बख्तियार खिलजी, उसने जो फेमस विश्वविद्यालय थे आपके नालंदा, विक्रमशिला, इन विश्वविद्यालयों को इसने आग लगा दी, यानी कि नष्ट कर दिया। कहते हैं कि जो ना, तक ये नालंदा विश्वविद्यालय है, इसकी जो लाइब्रेरी है ये कहीं दो महीने तक जलती रही, तो इतनी ज़्यादा इसमें जो है किताबें थी। तो सारा जो साहित्य है सब कुछ जो है वो उसी आग में जलकर नष्ट हो गया, ठीक है। इस तरीके से जो है वो मोहम्मद गौरी एक आक्रमणकारी था। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जो है उसने ये विश्व यहाँ पर जो विश्वविद्यालय है उनको नष्ट किया। फिर 1206 में फाइनली जो है गौरी की जो है वो मृत्यु हो गई। और वो मृत्यु कैसे हुई, गौरी ने जो है वो वापस जा रहा था और वापस जाते समय जो है वो पंजाब में खोखर, मतलब वो अपने गृह गृह नगर जा रहा था, कहाँ पर, गजनी जा रहा था। उसने बोला कि मैं कुतुबुद्दीन ऐबक को यहाँ पर रख देता हूँ और मैं गजनी वापस जाता हूँ। फिर वो जैसे वापस जाने लगा तो पंजाब में जो खोखर थे, खोखर जो है वो हमलावर प्रजाति थी एक तरह की, तो उन्होंने क्या किया, इस पर हमला कर दिया और इसकी मौत हो गई। तो इस तरीके से 1206 में जो है गौरी की मृत्यु हो गई। और गौरी की मृत्यु के बाद चूंकि उसने यहाँ पर जो शासन है वो किसके हाथ में छोड़ा है, वो आपके ए, किसके हाथ में, कुतुबुद्दीन ऐबक के हाथ में छोड़ा है, जो कि क्या है, गौरी का गुलाम था एक, ठीक है ना। तो गौरी का गुलाम होने के कारण इसके बाद जो आगे का वंश आया उसको गुलाम वंश के नाम से जाना गया, ठीक है, और उसी को हम कहते हैं दिल्ली सल्तनत, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसके बाद जो है शुरुआत हो जाएगी दिल्ली सल्तनत, दिल्ली एम्पायर की, जो कि 1206 से लेकर 1526 जब बा, जबकि बाबर का अटैक होता है, यानी कि मुगल आते हैं, उस तक पूरा का पूरा जो है आपका दिल्ली सल्तनत चलेगी, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत के अंदर जो है वो मेनली ये आपके पांच प्रमुख जो है वो वंश जो है आए, इन्होंने राज किया और 320 सालों तक लगभग इन्होंने राज किया। तो इसमें जो है आप देख सकते हैं कि ये क्या कौन कौन से वंश है, गुलाम वंश, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोधी वंश, ठीक है। तो आपको इनको क्रम से याद रखना है, ठीक है। तो इनको क्रम से याद रखने की मेरे पास एक ट्रिक है, वो ट्रिक जो है वो बहुत अजीब है, मतलब क्या बोल रहा हूँ, जैसे मेरा दोस्त है एक बचपन में, उसका नाम था सैलू, ठीक है। तो उसको मैं ऐसी मतलब बचपन में बोलता था गु खातू सैलू, ठीक है। तो इस तरीके से मुझे फिर ये उससे पूरा याद हो जाता है और मैं उसको हमेशा के लिए याद रख जाता हूँ कि इस तरीके से ये हुआ। अब आप बोलोगे सर कैसी ट्रिक बता रहे हो, लेकिन अब आपको जैसे भी याद रहे आप याद रख सकते हो, ठीक है ना।
तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो आसानी से। दिल्ली सल्तनत का क्रम गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोदी। उसमें से सैयद वंश तो आपका इंपॉर्टेंट है भी नहीं, इसको पूछा भी नहीं जाता, तो उसको हम रहने देंगे। बाकी हम <clears throat> जो दूसरे वंश हैं उनको थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे गुलाम वंश, ठीक है, जिसने, जिसका कि शासन चला आपका 1206 से लेकर 1290 तक, ठीक है। तो इस तरीके से गुलाम वंश जो है उसमें अलग अलग राजा आए। अब सबसे पहले बात होगी कुतुबुद्दीन ऐबक की, क्योंकि स्थापक कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक है, जो कि क्या था, गौरी का गुलाम था और 1206 से लेकर 1210 तक इसने शासन किया था, मात्र चार वर्ष। और चार वर्ष शासन करने का कारण क्या था, क्योंकि इसकी मौत एक्सीडेंटल हुई। कैसे हुई अभी बताता हूँ, ठीक है। अब फ्रेंड्स, गौरी की जो मृत्यु हो गई उसके बाद जो है भारत के अंदर जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो अपना शासन चला रहा है, ठीक है। राजधानी जो है वो थी कहाँ, लाहौर, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है अगर निर्माण कार्य की बात करें तो जो कुतुब मीनार है उसका कार्य प्रारंभ किया गया। तो कुतुब जो मीनार है दोस्तों उसका जो नाम है वो किसके नाम पर है, बख्तियार काकी के नाम पे, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे है। और बेसिकली ये जो कुतुब मीनार थी इसका प्रयोग किस लिए, अजान देने के लिए किया जाता था और उसी के लिए इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। और भारत की जो पहली मस्जिद है जिसका नाम है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, क्या, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, ये इसने बनवाई। उसके अलावा अढ़ाई दिन का झोपड़ा ये अजमेर के अंदर है, ये दोनों ही इसने बनाए, ठीक है ना। और ये पहले जो है मंदिर थे इनको तोड़कर बनाया गया, ठीक है ना। उसके अलावा जो है लाख बख्श जो है उसकी उपाधि से इसको नवाजा गया है, क्योंकि ये काफ़ी उदार भी था, है ना, थोड़ा क्या कहते हैं लिबरल था और अपनी उदारता के लिए जाना जाता था, इसीलिए इसको लाख बख्श की उपाधि दी गई है। उसके अलावा अगर हम बात करें और फेमस चीज़ इसकी, तो इसकी जो मौत हुई दोस्तों वो पोलो खेलते हुए हुई, ठीक है ना। पोलो यानी चौगान बोलते थे उसको, तो चौगान जो है उसको खेलते हुए इसकी मृत्यु हो गई। तो चूँकि चौगान जो है वो अक्सर जो तुर्क थे उनमें ये खेल बहुत फेमस हुआ करता था और वहीं से जो है कहीं ना कहीं भारत के अंदर भी ये पोलो की शुरुआत हुई। तो इसी कारण से इसका शासन इतनी जल्दी खत्म हो गया क्योंकि इसकी मृत्यु एक्सीडेंटल हो गई थी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों ये आपका कुतुबुद्दीन ऐबक था और कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो हमने डिस्कस की, ठीक है। अब हम आगे चलेंगे और नेक्स्ट देखेंगे कि उसका जो आगे का है वो कौन है, इल्तुतमिश। तो दोस्तों इल्तुतमिश भी जो है अगेन कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था। इसके बाद जो है वो सारे जो है वो एक दो दिन, ये एक दो जो शासक हैं ये सब गुलाम हैं, तो इसलिए इसको गुलाम वंश कहा गया है, ठीक है। अब जो इल्तुतमिश है उसका शासन चला 1210 से लेकर 1236 के बीच में।
अब जो जो ये है, ये भी ऐबक का गुलाम था, ये मैं आपको बता चुका हूँ। इसने जो है दोस्तों, इसको कहा जाता है दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक। पहली बात तो आपको याद रखनी कि दिल्ली जो सल्तनत है उसका जो वास्तविक संस्थापक है वो किसको माना जाता है? इल्तुतमिश को माना जाता है, ठीक है। ये क्या था? कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद भी था, उसका गुलाम भी था, ठीक है। अब दोस्तों इसने क्या किया, सबसे पहले तो इसने दिल, दिल्ली जो राजधानी है उसको लाहौर से शिफ्ट किया दिल्ली, ठीक है ना। तो ये बहुत बड़ा काम हुआ। फिर दूसरा जो है कुतुब मीनार जो आधी जो है छूट गई थी बनवा के, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा आधा ही ये बनवा पाया, तो बाकी की जो आधा है वो किसने बनवाई? इल्तुतमिश ने बनवाई, ठीक है। उसके अलावा दो, दोस्तों जो इक्ता व्यवस्था है उसकी इसने शुरुआत की, ठीक है ना। इक्ता व्यवस्था, इक्ता प्रणाली, ठीक है। इक्ता प्रणाली क्या थी दोस्तों? इक्ता प्रणाली बेसिकली ये थी कि मतलब जैसे अगर पैसा नहीं दे सकते हैं किसी अधिकारियों को जो ब्यूरोक्रेट्स थे, तो उनको पैसे के बदले क्या दिया जाता था? भूमि दी जाती थी, ठीक है। और जो वो भूमि ले लेते थे तो उसको क्या कहा जाता है कि इक्तेदार कहा जाता था। तो ये जो व्यवस्था थी ये इसने शुरू की थी। उसके अलावा इसने चांदी के सिक, जो, जो चांदी का टंका होगा, तांबे का जीतल, इस प्रकार से जो है वो शुरू की। दिल्ली में एक टकसाल भी इसने जो है सिक्के ढालने की स्थापित की, ठीक है। और फ्रेंड्स इसको जो है स्वतंत्र शासक माना जा सकता है क्योंकि इसने क्या किया, जो इनका खलीफा होता था बगदाद का खलीफा, उससे इसने मान्यता प्राप्त की, ठीक है। तो इस प्रकार से इसने काफ़ी कुछ किया। फिर इसने क्या किया, एक चालीस जो योग्य तुर्का तुर्क लोग थे उनका एक मतलब एक गैंग भी बना दिया। तो उस गैंग को कहा जाता था तुर्कान ए चहलगानी, ठीक है। तो तुर्कान ए चहलगानी चहलगानी जो है वो तुर्क सरदारों का बेसिकली गैंग था, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स इसमें जो है वो चालीस सरदार होते थे। सरदार बोले तो सबसे जो पावरफुल जो लोग रहते होंगे उस टाइम पर, तो वो वो इसमें रहते थे। उनका एक क्लब था ये, जिसका नाम था तुर्कान ए चहलगान। तो ये भी इसी ने बनवाया था, ठीक है। तो इसके ये कुछ खास खास काम थे। फिर है दिल्ली सल्तनत का इसको जो है वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ये अभी अभी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये था हमारा इल्तुतमिश, ठीक है। अब इल्तुतमिश की जो मृत्यु हो गई उसके बाद जो कुछ खास नहीं हुआ। उसके बाद जो है वो उसका जो बेटा था उसका नाम था रुक रुकनुद्दीन फिरोज शाह, ठीक है। तो ये बैठा गद्दी पर, फिर ये उतना अयोग्य, ये उतना मतलब योग्य शासक नहीं था, तो इसके टाइम पर जो है इसकी जो माता थी तुर, शाह तुर्कान, उसके हाथों में शासन आ गया। फिर कुछ माह ये शासन चला और फाइनली जो है वो रजिया जो सुल्तान थी उसने गद्दी हासिल करने में सफल रही, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे रजिया सुल्तान की। तो फ्रेंड्स रजिया जो सुल्तान थी 1236 से लेकर 1240 तक इसने शासन किया दिल्ली सल्तनत पे, और ये दिल्ली सल्तनत की पहली व अंतिम मुस्लिम जो महिला शासिका थी, ठीक है ना। तो पहली भी थी और अंतिम भी थी। काफ़ी जो है ये वो बहादुर थी, इन्होंने जो है वो क्या किया था, जब ये गद्दी पर बैठी तो ये एकदम से फिर इन, इनका रूप बदल गया, इन्होंने पर्दा करना छोड़ दिया, हाथी पर चढ़कर ये जनता से मिलने शुरू कर दिया, फिर इन्होंने अपना जो वेशभूषा थी उसको सैनिकों की तरह बना दिया। इन सब चीज़ों से जो जो अमीर वर्ग था वो क्या होगा, इस इससे चिढ़ने लग गया, ठीक है ना, मतलब इससे परेशान होने लगे कि एक जो मतलब महिला होकर इस तरीके से ये कर रही है, तो वो उस चीज़ को मतलब वो सही नहीं मानते थे। तो इसलिए वो कहीं ना कहीं जो है वो अंदर ही अंदर इस, इसके शासन के अंदर फूट पड़ने लग गई, ठीक है। अब इस, इसने सबसे बड़ा काम क्या किया, इसने क्या किया कि इथियोपिया का एक गुलाम था जिसका नाम था जलाल, जलालुद्दीन याकूत। तो ये जलालुद्दीन याकूत एक्चुअली में गुलाम था, लेकिन जो है रजिया के इसके साथ अच्छे संबंध थे, तो इसने क्या किया, इसको बना दिया अमीर ए आकूत। तो अमीर ए आकूत का मतलब होता है दोस्तों कि जो शाही जो घुड़साल अश्वशाला होती थी, जहाँ मतलब शाही जो घोड़े रखे जाते थे, शाही अस्तबल कह सकते हैं, तो उस अस्तबल का जो है हेड बना दिया किसको, इस याकूत को। याकूत तो एक गुलाम था, तो इस बात से जो है जो अमीर, जो अमीर वर्ग था, जो मतलब जो वहाँ पर ब्यूरोक्रेट रहा होगा या जो, जो पावरफुल जो ये तर, चाहे तुर्कान चहलगानी के जो सरदार थे, वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए किससे, रजिया से, ठीक है, कि इसने इस तरीके से जो है इस गुलाम को जो है एक इतने बड़े पद पर बना दिया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर कहीं ना कहीं इनके यहाँ से विद्रोह के स्वर उठने लगे थे। फिर जो भटिंडा का यहाँ पर जो सरदार हुआ करता था सूबेदार अल्तुनिया, उसने यहाँ पर विद्रोह कर दिया, ठीक है। तो रजिया ने क्या किया, फिर रजिया ने जो है, रजिया को इसने बंदी बना लिया, लेकिन रजिया ने कूटनीति से जो है इससे, इससे ही शादी कर ली, इससे अल्तुनिया के, अल्तुनिया से शादी कर ली। फिर दोस्तों इस बीच जो है वो क्या हुआ कि जो इल्तुतमिश का जो पुत्र था बहराम शाह, उसने जो है वो सत्ता को हथिया लिया। और जब ये वापस आ रहे थे भटिंडा से दिल्ली आ रहे थे, तो अल्तुनिया और रजिया दोनों को ही मरवा दिया, मतलब उनकी हत्या करवा दी, उनका मर्डर करवा दिया। तो इस तरीके से जो है बहराम शाह ने गद्दी छीन ली किससे, रजिया सुल्तान से, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको, ये कुछ इंपॉर्टेंट सी बातें इसमें जो भी थी वो मैंने बता दिया। अब दोस्तों इसके बाद क्या हुआ, जो रजिया थी, रजिया के बाद जो है वो दो तीन अयोग्य शासक, जैसे ये आपका बहराम शाह था तो बहराम शाह हो गया, फिर उसके बाद अलाउद्दीन मसूद शाह आया, फिर आपका नासिरुद्दीन महमूद आया। तो जो नासिरुद्दीन महमूद आया उसके बाद लगभग 1246 के आसपास, तो उसके वो बहुत ही ज़्यादा अयोग्य शासक था। तो उसके टाइम पर तो ऐसा हो गया था कि जो बलबन था वो बन गया किसका लीडर, तुर्कान चहलगान। जो मैंने अभी बताया था ना कि 40 जो सरदारों का गैंग था, 40 जो सरदार थे पावरफुल, इनका गैंग जो था उसका लीडर बन गया कौन, बलबन। और बलबन के इशारे पर जो है वो शासन चल रहा है। और जो राजा था जिसका नाम क्या था, जो अभी मैं बताया नासिरुद्दीन महमूद। तो ये एक नाम मात्र का राजा रह गया था, ठीक है ना। बाकी पूरा का पूरा पावर किसके हाथ में थी, बलबन के हाथ में थी। तो इस तरीके से जो है वो कुछ साल जो है इसने चलाया, फिर उसके बाद जो है बारह सौ छियासठ में फाइनली नासिरुद्दीन महमूद को मरवा के खुद ही जो है वो शासन हथिया लिया। तो इस तरीके से बलबन जो है वो पावर में आया। अगेन जो है अब बलबन जो है बारह सौ छियासठ से लेकर बारह सौ छियासी तक राज करता है। बलबन वेरी इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर राजा हो जाता है, क्योंकि बलबन जो है वो बहुत ज़्यादा कूटनीति वाला था और दिमाग से भी तेज था, क्योंकि इसने कुछ इतने साल तो जो है इसने बिना जो है वो राजा बने ही राज किया है एक तरह से, क्योंकि पूरा का पूरा जो है पावर इसके हाथ में था। लेकिन जैसे ही ये राजा बना, गद्दी इसके हाथ में आई, सुल्तान बनने के बाद इसने क्या किया, सबसे पहले इसने ये चालीस जो तुर्क सरदार थे उनका जो जो गैंग था उसको ख़त्म किया, क्योंकि उसे पता था कि ये गैंग जो है अगर रहेगा तो ये मतलब कहीं ना कहीं क्या करेगा, विद्रोह करेगा, है ना। तो उसने कहा कि इस गैंग को सबसे पहले मैं ख़त्म करूँगा और जो राजा का पद था उसकी जो खोई हुई प्रतिष्ठा थी उसको वापस हासिल करना है। तो उस खोई हुई प्रतिष्ठा को हासिल करने के लिए दोस्तों कुछ ना कुछ इस प्रकार से करना ज़रूरी था, ताकि जो है वो जो इससे पहले के शासन में जो राजा की पावर जो है वो कम हो गई है, उस पावर को बढ़ाया जा सके। ओके, अब इसी पावर को बढ़ाने के लिए फाइनली उसने क्या किया, एक मिनट है दोस्तों, तो इसी पावर को जो है वो बढ़ाने के लिए फाइनली जो है बलबन ने आपके राजत्व का जो सिद्धांत है उसको लागू किया, ठीक है। तो राजत्व का जो सिद्धांत है दोस्तों वो बलबन ने लागू किया, जिसके अंदर उसने बोला कि जो राजा है वो क्या है, जिल्ले इलाही है, ठीक है ना। तो जिल्ले इलाही जो है उसने राजा को घोषित कर दिया। जिल्ले इलाही का मतलब कि वो अल्लाह का जो है वो उसकी छाया है, उसका प्रतिनिधि है। इससे क्या होगा, जनता के अंदर विद्रोह नहीं होगा, है ना। तो ये इसने किया। फिर उसके अलावा दोस्तों इसने जो है रक्त एवं लौह की नीति अपनाई। तो रक्त एवं लौह की जो नीति थी वो क्या थी कि भाई जो अपने दुश्मन है उनका सफाया करो किसी भी तरीके से, ठीक है, यानी कि खून का बदला खून से लो, ठीक है। इस तरीके से इसने क्या किया, वापस से जो है वो राजा के पद को मजबूत करने के लिए बहुत सख्ताई से जो है इसने काम किया। जो ये तुर्कान चहलगान था इसको, इसके जितने भी सदस्य थे उनको उनका सफाया करवाया, यानी इसको ख़त्म कराया। फिर उसके बाद दरबार में जो है इसने बहुत ज़्यादा जो है वो डर जो है वो पैदा किया। उसके लिए इसने क्या किया, सिजदा और पाइबोस नाम की जो है वो प्रथा शुरू की। सिजदा और पाइबोस जो है उसमें क्या होता था कि सुल्तान जो है उसके सामने जो है हमेशा घुटनों के बल बैठकर जो है आपको झुकना होता था। पाइबोस में क्या होना था, पेट के बल जो है लुढ़कना और पैर को फिर चूमना होता था। इस तरीके से इसने प्रथाएं जो हैं वो शुरू की। उसके अलावा जो है इसने और ज़्यादा जो है वो विजिलेंस रखने के लिए एक विजिलेंस डिपार्टमेंट बनाया और सीक्रेट सर्विस शुरू की, और जिसका हेड होता था बरीद, ठीक है ना, इंटेलिजेंस सर्विस कहा जा सकता है इसको, गुप्तचर विभाग। तो इस विभाग का काम बेसिकली यही था कि वो पूरे राज्य के अंदर पता करे कि कहीं पर मतलब सब कुछ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, कहीं कोई साजिश तो नहीं हो रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसने किया। उसके लिए इसने एक मजबूत सेना बनाई, केंद्रीय सेना का केंद्रीकरण किया। उसके अलावा इसके टाइम पर जो है वो नवरोज जो त्यौहार था दोस्तों, उसका भी शुरुआत हुई, ठीक है ना। तो ये जो नवरोज त्यौहार है इसकी शुरुआत भी मानी जाती है। तो इस तरीके से जो बलबन है उसने अपने आप में जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण काम किए, और जो ये जो दिल्ली सल्तनत थी उसको उसका विस्तार तो नहीं किया, लेकिन जितनी उसकी सत्ता थी उसको काफ़ी मजबूत करने का काम इसने किया था, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये बलबन चला, ठीक है। अब हम बलबन के बाद सीधे सीधे देखेंगे खिलजी वंश, क्योंकि इसके बाद जितने भी राजा आए, बलबन की जो मृत्यु हुई उसके बाद तो कुछ खास सारे अयोग्य राजा आए। जो कैकुबाद था उसके बाद वो बैठा गद्दी पर, ठीक है। फिर वो अराजक भोगविलासी प्रवृत्ति का था तो वो कुछ कर नहीं पाया, उसके टाइम पर अराजकता हो गई। फिर जो है अमीरों का जो गुट था वो ही वाला तुर्कान चहलगान वाला, वो और म, फिर से मजबूत हो गया, है ना। इसके मरने के बाद जो है वो क्योंकि सत्ता कमजोर हो गई। फिर उन्हीं का एक नेता था जिसका नाम था मलिक फिरोज, और या उसी का नाम दूसरा था वो था जलालुद्दीन तुगलक, ठीक है ना। तो उसी ने जो है फाइनली जो है वो कैकुबाद की हत्या करवा दी और फाइनली राजगद्दी हत्या ली। तो उसकी मौत के साथ ही दोस्तों यहाँ पर दिल्ली सल्तनत का जो पहला गुलाम वंश है वो समाप्त हो जाता है, और जलालुद्दीन जो जिसने की गद्दी को हासिल किया उसने यहाँ पर खिलजी साम्राज्य की स्थापना की 1290 में, और जो कि 1320 तक चला, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये काम होता है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की, जो कि 1290 से लेकर बारह सौ छियानवे ईस्वी तक जो है इसने शासन किया। तो यहाँ पर इसको दिल्ली सल्तनत, जिसको खिलजी वंश का क्या कहा जाता है, संस्थापक कहा जाता है। और इसकी खास बात ये थी कि ये ऐसा पहला शासक था कि जिसका जो वो काफ़ी सहिष्णु था, जिसका मतलब कि जो हिंदू जनता थी, गैर गैर इस्लामी जनता थी, उसके प्रति इसका उदार रवैया था, ठीक है। तो ये पहला ऐसा शासक था जिसका कि जो हिंदू जनता है उसके प्रति एक उदार दृष्टिकोण था, ठीक है ना। उसके बाद जो है आया खतरनाक कौन, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है ना। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है उसने खिलजी साम्राज्य को जो है वो काफ़ी ये एक क्या कह सकते हैं, एक साम्राज्यवादी प्रकृति का था, काफ़ी महत्वाकांक्षी था। तो इसने जो है लगातार जो है वो दिल्ली सल्तनत का विस्तार किया। इसके टाइम पे जो है वो बहुत ज़्यादा शासन के अंदर नई नई चीज़ें भी हुई, ठीक है। आपने देखा भी होगा खिलजी वाली जो मूवी है उसके अंदर देखा होगा रणबीर वाली, ठीक है ना। तो उसमें देखना आपकी किस प्रकार से अलाउद्दीन जो खिलजी है उसने काफ़ी कुछ किया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले बारह सौ निन्यानवे के अंदर गुजरात विजय जो है इसने की, ठीक है, जिसमें से जब ये गुजरात विजय की तो वहीं से ये किसको लेके आया, मलिक काफूर को लेके आया, जो कि एक गुलाम था, एक दास था। फिर ये गुलाम मलिक काफूर जब इस जब इसके साथ आया तो धीरे धीरे ये मलिक जो काफूर था ये इसका खास आदमी बन गया और धीरे धीरे आगे जाकर यही जो है इसका सेनापति मलिक नवाब नवाब बना, ठीक है ना, नाय, नायब, सॉरी मलिक नायब बना। तो ये इस प्रकार से मलिक काफूर आपने मूवी में भी देखा होगा कि एक जो है वो खिल, खिलजी के साथ हमेशा एक आदमी रहता है, वो है मलिक काफूर, जो कि इसका गुलाम था, ठीक है। इस तरीके से फिर 1313 के अंदर जो है इसने चित्तौड़ के ऊपर आक्रमण किया। तो चित्तौड़ के ऊपर जो आक्रमण किया उसी के ऊपर जो है वो आपकी पद्मावत वाली जो मूवी है वो आपने देखी होगी। तो इस, इसका जो मेन उद्देश्य था वो वहाँ पर गद्दी हासिल करना नहीं, बल्कि जो रतन सिंह, राणा रतन सिंह था उसकी रानी जो पद्मिनी थी उसको हासिल करना था, ठीक है। और इसका जो, इस कहानी का जो जिक्र है वो किसमें किया गया, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा किया गया पद्मावत के अंदर, जो कि 1540 के अंदर उसने लिखी थी, ठीक है। तो इस प्रकार से इस कहानी के माध्यम के अनुसार ही ये कहा जाता है कि उसका मेन उद्देश्य जो है रानी पद्मिनी को हासिल करना था, ठीक है। अब इसमें जो है अलाउद्दीन खिलजी चूंकि ये क्रूर शासक था तो इसने क्या किया, जो धर्म था उसको राजनीति से पृथक किया है, क्योंकि इससे पहले जो है ये जो उलेमा वगैरह वर्ग थे या जो धार्मिक वर्ग था उसका बहुत ज़्यादा शासन के अंदर हस्तक्षेप हो चुका था। तो ये इसने क्या किया, उस हस्तक्षेप को कम किया और अपनी नीतियों के अनुसार जो है वो काम चलाया। इसने शासन में जो है वो काफ़ी क्रूरता की। उसके अलावा इसने उत्तर से लेकर दक्षिण भारत तक अलग अलग जो है वो विजय अभियान चलाए। राजत्व का सिद्धांत अगेन लागू किया। राजत्व सिद्धांत में इसने क्या किया, स्वयं को जो है मतलब वही जिल्ले लाई जो है वो यानी कि अल्लाह का प्रतिनिधि छाया घोषित करना, फिर जो है अपने हिसाब से जो है इसने काम किया, ठीक है। तो इस प्रकार से काफ़ी ये कठोर शासक माना जाता है, लेकिन इसने बहुत सारे जो है वो काम भी किए। अमीरों पर इसने क्या किया, कंट्रोल किया। जो अमीर थे उनको, उनके ऊपर नियंत्रण किया इसने। उसके लिए इसने जो है वो गुप्तचर विभाग बिना जो है उसको मजबूत किया। फिर अमीरों का जो धन या उनका जो, जो उनका जो गैंग था उसको उस, उसके ऊपर इसने लगातार जो है निगरानी रखी, ठीक है। इस तरीके से इसने अपने शासन को मजबूत बनाए रखा। फिर उसके अलावा जो दोस्तों इसने जो है वो आपका जो टैक्स था वो भी लगाया, ठीक है। तो टैक्स जो है उसमें आपका खराज मेनली होता था, ठीक है, जिसको जो वसूल करता था उसको उसका नाम होता था मुस्त खराज। तो जो खराज टैक्स था उसको हासिल करने वाला होता था मुस्त खराज, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से इसने बहुत सारी व्यवस्थाएं दोस्तों की थी, ठीक है। अब इसके अलावा जो इसकी फेमस चीज़ होती है वो एक आती है, वो है बाजार व्यवस्था। इसने क्या किया दोस्तों, इसने सबसे पहले तो बाजार के अंदर जो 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 भी चीज़ें थी, जैसे कि घोड़े थे, पशु थे, दास थे, इन सभी को जो है वो इनके रेट जो है वो निर्धारित कर दिए। मार्केट के अंदर जो है वो रेट फिक्स हो गए थे। अगर कोई धोखाधड़ी धड़ी करता था या कम तोलता था तो उसको बहुत ज़्यादा जो है वो दंड दिया जाता था, बहुत कठोर दंड दिया जाता था, ठीक है। उसके अलावा जो है इसने चार जगह नए मार्केट भी स्थापित किए, अलग अलग मार्केट, जैसे कि एक थी तो एक तो जैसे अनाज के लिए अलग ही मंडी स्थापित कर दी जिसको कि गल्ला मंडी कहा जाता था। फिर उसके अलावा जो जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट थे जैसे कि कपड़े हो गए, इन सब चीज़ों के लिए उसने अलग बाज़ार बना दिया। जो जो दास थे या जो घोड़े वगैरह मवेशी जितने भी बिकते थे उनके लिए इसने अलग बाज़ार बना दिया, और जो नॉर्मल चीज़ें थी उसके लिए अलग इसने बाज़ार बनाया। इस प्रकार से इसने बाज़ार व्यवस्था के अंदर बहुत ज़्यादा सुधार किया। और जितने भी यहाँ पर मार्केट होते थे उनको, मार्केट में जो व्यापारी होते थे उनको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन भी करवाना पड़ता था। सोचो, सहना ए मंडी जो है उसके दफ्तर में जाके आ, उनको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता था, सहना ए मंडी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो दोस्तों इसने काफ़ी ज़्यादा रिफॉर्म्स जो है वहाँ पर किए थे। और चूँकि जो है वो बाजार व्यवस्था है उसको सफल भी बनाना बना पाया ये, उसके लिए क्या किया इसने, गुप्तचर नियुक्त कर दिए। और वो गुप्तचर जो है वो पता करते थे कि जो है वो कहीं पर कोई जो है वो धोखाधड़ी तो नहीं कर रहा है या कोई ज़्यादा तो नहीं तोल रहा है या कम तो नहीं तोल रहा, इस सब चीज़ों पर वो निगरानी रखते थे। उसके अलावा जो दोस्तों इसके दरबार में जो है अमीर खुसरो हो गया है ना, हसन दल है दहलवी, इस तरीके के जो खतरनाक कवि हुआ करते थे ये, या काफ़ी जाने माने जो कवि है ये आपके रहा करते थे, ठीक है। अमीर खुसरो के बारे में तो आपने सुना ही होगा। जो अमीर खुसरो है उनका जो दूसरी उपाधि है वो क्या है, तूती ए हिंद, ठीक है ना। तो इनके नाम याद रखना आप, अमीर खुसरो की उपाधि है तूती ए हिंद, क्योंकि इनका जो जन्म था वो कहाँ पर हुआ था, उत्तर प्रदेश में ही हुआ था, ठीक है। और फ्रेंड्स कहते हैं कि जो आपका जो ये था क्या अमीर खुसरो, इन्होंने सात ऐसे सात सुल्तानों का शासनकाल देखा, जिसमें कि बलबन से लेकर और पूरा आपका मोहम्मद बिन तुगलक तक का जो शासनकाल है वहाँ तक इसका इसने शासन देखा है। किसका, सात शासकों का शासनकाल देखा अमीर खुसरो ने, ठीक है ना। तो अमीर खुसरो वहाँ पर फेमस जो है कवि था, ठीक है। तो इस तरीके से दो, दोस्तों ये हमारा था अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। अब हम आगे देखेंगे कि नेक्स्ट जो है हम सीधा सीधा तुगलक वंश को देखेंगे, क्योंकि इसके बाद जितने भी राजा आएंगे वो क्या होंगे, बेकार से होंगे, ठीक है। इसके बाद जो है राजा जो आएंगे वो हैं आपका कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी है, उसके बाद नासिरुद्दीन खुसरो शाह है, ठीक है। ये सब गद्दी पर बैठे, लेकिन जो गाजी मलिक था वो इनका ही एक सेनापति था, उसने क्या किया, अपनी योग्यता के दम पर जो है उस इन सबको हरा दिया और सत्ता को हासिल कर लिया, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जो है वो तुगलक वंश की स्थापना हो गई, किसके द्वारा, गाजी मलिक के द्वारा, जिसका दूसरा नाम है गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है ना। तो गयासुद्दीन जो तुगलक है वो फाइनली तेरह सौ बारह बीस के अंदर जो है गद्दी पर बैठा, और सबसे ज़्यादा टाइम तक जो है दोस्तों तुगलक वंश ने ही राज किया दिल्ली सल्तनत के अंदर, चौरानवे वर्षों तक इनका शासन रहा, ठीक है ना, 94 इयर्स तक शासन चला, ठीक है।
अब हम देखते हैं कि गयासुद्दीन जो तुगलक है वो 1312 से लेकर 1325 तक मैंने बताया। इसका जो नाम है असली वो क्या है आपका, गाजी मलिक। ये गाजी मलिक कौन था एक्चुअली में, ये क्या कौन था, ये आपका इनके इन्हीं का जो इससे पहले जो आपके खिलजी थे इनका सेनापति था। धीरे धीरे इसने अपनी शक्ति को मजबूत किया, क्योंकि अलाउद्दीन की मृत्यु हो चुकी थी, तो उसके बाद धीरे धीरे जो बाकी के शासक आए तो वो कुछ खास अयोग योग्य नहीं थे। जो आपके नासिरुद्दीन खुसरो हो गया आपका, ये बाकी के जितने भी खिलजी आए, ठीक है, तो फाइनली उसको इसने उनको हटा के अपना शासन स्थापित किया और इसी के साथ साथ इसने तुगलक वंश की स्थापना की, ठीक है। तो अब हम तुगलक वंश में बात करेंगे कि जो है गयासुद्दीन जो तुगलक है उसने क्या-क्या काम किए। सबसे पहले तो इसने जो है इसको कहा जाता है नहरें बनवाने वाला शासक, ठीक है, क्योंकि इसने बहुत ही ज़्यादा जो है नहरों का निर्माण करवाया था, ठीक है। उसके अलावा जो है ये ऐसा शासक था दोस्तों, पहला ऐसा शासक था जिसने दिल्ली सल्तनत के अंदर जो है वो जो साउथ के इंडिया के राज्य थे उनको भी मिलाया, यानी कि साउथ तक जो है इसने दिल्ली सल्तनत का विस्तार किया, ठीक है। उसके अलावा दिल्ली सल्तन सल्तनत में इस टाइम तक इसने जो है यातायात जो व्यवस्था है उसको शुरू सुचारू रूप से करने के लिए जो है नई सड़कें बनवाई, डाक जो प्रणाली है उसको भी क्या किया, व्यवस्थित किया, ठीक है। डाक प्रणाली भी इस टाइम तक शुरू हो चुकी थी दोस्तों। तो इस तरीके से इसने बहुत सारे काम किए। अब इसमें जो है इसने इसका जो खास काम माना जाता है वो है, सबसे खास काम वो है दिल्ली के निकट तुगलवा तुगलकाबाद जो नगर है वो स्थापित करना, उसको बसाना। और यहीं पर उसने क्या किया, राजधानी को शिफ्ट किया तुगलकाबाद, ठीक है ना। तो तुगलकाबाद बेसिकली दिल्ली से ही लगती थी, ठीक है, दिल्ली से ही लगा हुआ इलाका है तुगलकाबाद, और वहाँ पर इसने राजधानी को शिफ्ट किया। और इसकी खास बात एक और चीज़ है कि इसने अपने जीते जी ही अपना मकबरा बना लिया था, जो कि अर्ध छत के आकार का है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसने कुछ महत्वपूर्ण काम किया। अब आगे देखते हैं 1325 में जो है फाइनली जो है, क्योंकि इसने जो है विजय अभियान इसके चलते रहे। उसके अलावा एक और ख़ास बात आपको याद रखनी इसके बारे में कि जो सूफी संत थे फेमस, जिनका नाम आपने सुना होगा, निजामुद्दीन औलिया, इनकी जो दरगाह है वो भी फेमस है। तो जो निज़ामुद्दीन औलिया थे उनसे, उनके साथ जो है इनके कुछ खास संबंध नहीं थे, इनके कटु रिश्ते उनके साथ थे, ठीक है। फिर फाइनली जो है 1325 में इन्होंने बंगाल पर आक्रमण किया, बंगाल को जीता और बंगाल को जीतकर जो है ये लौट रहा था। तो बंगाल को जीतने के बाद जब गयासुद्दीन तुगलक लौट रहा था तो फिर क्या हुआ, इसके स्वागत में यहाँ पर एक भव्य तैयारी की गई। इसके लिए एक बहुत बड़ा जो है वो स्टेज लगाया गया, वहाँ पर एक बहुत बड़ा गेट लगाया गया और ये सब तैयारी जो है शहजादे के द्वारा की गई थी, ठीक है। लेकिन फाइनली क्या हुआ, वहाँ पर एक वो जो बड़ा दरवाज़ा लगाया गया वो दरवाज़ा गिर गया और ये दरवाज़ा इसके ऊपर ही गिरा और ये मर गए और जो अन्य जो और लोग गणमान्य लोग वहाँ पर उपस्थित थे वो भी मर गए। तो इस तरीके से दोस्तों ये इसका अंत हो गया, इसकी मृत्यु हो गई। अब कहते हैं जो इतिहासकार हैं कहीं, जैसे कि इब्न बतूता हो गया, उन्होंने कहा है कि भाई ये जो घटना थी ये क्या थी, प्री प्लान थी। मतलब जो शहजादा था उसने ये ऑलरेडी पहले से ही प्लान कर रखा था कि किस प्रकार से जब वो आएंगे तो हम इनको इनका मर्डर करवा देंगे ताकि जो गद्दी को हासिल किया जा सके, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो है अगला है मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक ही वो जो सुल्तान था जिसने कि ये सारी की सारी प्लानिंग की थी, ठीक है। इसका जो वास्तविक जो नाम है वो है जौना खां। तो जौना खां जो है वो इसने इसके नेतृत्व में वो सारी प्लानिंग की गई जिसके अंतर्गत भाई किस प्रकार से जो है वो गयासुद्दीन को मरवाना था, ये सब प्लानिंग हुई थी। अब जो है इसको जो है दोस्तों इतिहास के अंदर उदारवादी के शासक के रूप में जाना जाता है और ये पहला ऐसा शासक है दिल्ली सल्तनत के अंदर जिसने कि जो कि होली में भाग लेता था, क्योंकि ये जो है वो दूसरे धर्मों को भी जो है वो काफ़ी मान्यता देता था। जैन जो संत थे, हिंदू संत थे, उनके साथ इसका मेल मिलाप ठीक था और ये विद्वान व्यक्ति था, ठीक है, सबसे पढ़ा लिखा व्यक्ति था इसके, क्योंकि इसने न केवल इसको अरबी फारसी बल्कि उसके अलावा गणित हो गया, भूगोल हो गया, भौतिक विज्ञान, इन सब जो है सब्जेक्ट का इनको इसको ज्ञान था, इसने उस सब चीज़ों को पढ़ा हुआ था, लेखक भी था, कवि भी था। तो इस तरीके से मोहम्मद बिन तुगलक एक सबसे पढ़ा लिखा जो है वो शासक जो है दिल्ली सल्तनत के अंदर था। लेकिन जो है इतिहास में इसको सबसे मूर्ख शासक के रूप में जाना जाता है। तो ये भी एक क्या है, आयरनी है अपने आप में कि ये सबसे पढ़ा लिखा विद्वान तर्कवादी था, लेकिन उसके बाद भी बावजूद भी इतिहास में इसको सबसे ज़्यादा मूर्ख माना जाता है। तो उसका क्या कारण रहा होगा? उसका जो कारण था वो था इसके किए गए जो पांच ऐसे निर्णय जो कि विफल रहे, ठीक है ना, जो कि बड़े ब्लंडर साबित हुए। इसमें क्या क्या पांच निर्णय थे? सबसे पहले तो कर वृद्धि। इसने क्या किया कि जो गंगा जमुना का दोआब था उसमें टैक्स की वसूली बढ़ा दी और उसी साल वहाँ पर क्या पड़ गया, अकाल पड़ गया, फिर वहाँ पर प्लेग फैल गया, उससे जो है वो जनता जो है उसको काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ी और इसका जो ये निर्णय था ये विफल रहा, ठीक है। तो इस तरीके से ये पहला निर्णय था। दूसरा जो है इसने क्या किया, राजधानी को जो है दिल्ली से दौलताबाद शिफ्ट किया। तो कब? तेरह सौ सैंतीस में, ये भी याद रखना आपको, तेरह सौ सत्ताईस में, सॉरी। तो तेरह सौ सत्ताईस में जो है वो आपका इसने राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद शिफ्ट किया। अब जो इस राजधानी को शिफ्ट किया इसने, तो इसने बेसिकली ये चाह रहा था कि जो है वो क्या किया जाए, दक्षिण भारत यानी साउथ इंडिया पर भी मैं किस प्रकार से कंट्रोल रख पाऊँ, तो दोनों के बीच में ही जो है वो राजधानी ले गया। लेकिन हुआ ये कि जो जितनी भी ब्यूरोक्रेसी थी, उनके परिवार सब कुछ वो दिल्ली में ऑलरेडी बसे हुए थे, तो वो कोई जाने को तैयार ही नहीं हुए। तो जो है शासन का जो है वो ये जो राजधानी ले जाने का आइडिया था ये भी फेल हो गया, ठीक है ना, क्योंकि इतना बड़ा ताम झाम जो वहाँ पर ले जाना संभव नहीं था, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है ये जो राजधानी ले जाने का वो डिसीजन था ये भी असफल रहा। फिर तीसरा जो है वो सांकेतिक मुद्रा। इसने सोचा कि जो है मैं जो है वो सांकेतिक मुद्रा चलाता हूँ, मतलब जो तांबे की मुद्रा है वो सांकेतिक हो, ठीक है। अब उसका मेन उद्देश्य क्या था कि जो बहुमूल्य, इसने सोचा कि जो महंगी चीज़ें हैं जैसे सोना चांदी, इनका जो है वो जो जो धातु हैं इनको नष्ट होने से वो बचा सके, इसके लिए चांदी के सिक्के जो हैं वो सिक्के चलाए जाएं। जैसे कि आज के सिक्के होते हैं ना, तो उन्हीं को, उनको क्या, जैसे आज जो सिक्के हैं या आज जो नोट है वो क्या होता है, वो एक आभासी मुद्रा होती है। बेसिकली उसके ऊपर उस उस कागज़ का मूल्य तो कुछ भी नहीं है ना। जैसे सौ रुपये का नोट है तो उसका क्या मूल्य है, कुछ भी नहीं। उसके ऊपर जो लिखा हुआ है सौ रुपया और वो प्रमाणित है, उस चीज़ का मूल्य सौ रुपये है। या एक रुपये के अगर हम वास्तविक कॉइन की बात करें तो क्या वो एक रुपये की कीमत का है? नहीं है। लेकिन उसके ऊपर चूंकि वो लिखा हुआ है तो वो उसको इस कारण से उसका एक रुपया मूल्य है, वो प्रमाणित है। इसी तरीके इसने क्या किया, सांकेतिक मुद्रा की बात की या चलाया। ये उस समय के हिसाब से जो है वो काफ़ी आगे की बात थी एक तरह से ना। लेकिन हुआ ये कि लोगों ने क्या किया, अपने घर के अंदर ही जो है सिक्के को पिघलाना शुरू कर दिया और होर्डिंग शुरू कर दी। उससे क्या हो गया, महंगाई बढ़ गई। फिर जिसने क्या किया कि बोला कि ऐसा करो तुम लोग जितना भी तुम्हारे पास जो है सोना चा सोने चांदी के जो जो सिक्के हैं उनको मेरे पास लेके आओ, मैं चेंज कर दूंगा, उसके बदले में तुम्हें चांदी के सिक्के दूंगा। अब इसने सबको चांदी के सिक्के देना शुरू कर दिया, उससे जो है खजाना जो है वो खाली हो गया। इस तरीके से ये योजना भी उसकी विफल रही। फिर है आपका खुरासान अभियान। खुरासान जो है बेसिकली मिडिल ईस्ट में जो है एक जगह थी, वहाँ पर जो है एक्चुअली में जो खुरासान प्रांत था वहाँ पर आ, कुछ अव्यवस्थाएं चल रही थी, कुछ क्या बोलते हैं शासन के अंदर कुछ अव्यवस्थित उस टाइम पर अव्यवस्थाएं चल रही थी। तो इसने सोचा कि क्यों ना वहाँ पर एक सेना भेजी जाए और वहाँ पर कब्जा कर लिया जाए, उस पर एक तरह से चढ़ाई कर ली जाए। तो इसने सोचा तो इसने अच्छा ही, और सेना बना भी दी, सेना को एक साल का वेतन भी दे दिया। अब बाद में जैसे ही इसने ये सब किया तब तक वहाँ खुरासान में दोबारा से नई सल्तनत जो है वो बहाल हो गई, वहाँ पर शासन दोबारा से इस्टेब्लिश हो गया। इस तरीके से इसका जो ये शासन, ये जो अभियान था दोस्तों वो फेल साबित हुआ, ठीक है ना। अब जो है लास्ट इसका जो डिसीजन था वो था कराचिल। तो कराचिल अभियान में इसने बेसिकली कुमाऊं की जो पहाड़ियाँ हैं, उत्तराखंड, हिमाचल, ये इस क्षेत्र में सोचा यहाँ भी मैं कब्जा कर लेता हूँ। तो इसने कुछ सैनिकों को, एक दो लाख सैनिक जो हैं उसको, उनको एक लाख से ऊपर सैनिक जो है इनको भेजा कि जाओ तुम कराचिल जाओ और वहाँ से वहाँ पर युद्ध करो और वहाँ जीत के आओ। लेकिन वो जब यहाँ पहाड़ आए तो यहाँ की जो कठिन परिस्थितियाँ थी, भौगोलिक परिस्थितियाँ, उनके आगे वो आधा से ज़्यादा जो है सैनिक वो हिमालय पर्वत में ही मर गए, कोई कहीं मर गया, कोई बर्फ़ के तूफान में मर गया। इस तरीके से जो है इस ये अभियान भी जो है वो सफल रहा, केवल दो तीन हज़ार वो सैनिक वापस वहाँ पर पहुँचे। काफ़ी बड़ा जो है उसको नुकसान झेलना पड़ा। तो इस तरीके से इसने ज़िंदगी के अंदर अपनी जो शासन के अंदर पांच निर्णय लिए, पांचों में ये विफल रहा दोस्तों। इस कारण से इसे मूर्ख शासक के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अब अगला जो है तेरह सौ छत्तीस में फाइनली जो है हरिहर और बुक्का इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। तो ये इसी आपके शासनकाल के दौरान हुआ था, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों ये हमारा मोहम्मद बिन तुगलक का शासनकाल रहा। तेरह सौ इक्यावन में फाइनली इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी इसके बारे में जो मैंने आपको बता दी थी, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं कि नेक्स्ट जो है हम क्या पढ़ेंगे। अगला देखिए, अब देखिए नेक्स्ट हम सीधे सीधे बात करेंगे दोस्तों फिरोज शाह तुगलक की, ठीक है। तो फिरोज शाह जो है बेसिकली था तो इसका जन्म एक हिंदू महिला जो है उसके गर्भ से हुआ था, यानी हिंदू परिवार के अंदर हुआ था। बीबी जैला जो है इसके जो है उसकी माँ थी। लेकिन ये इसने क्या किया, ये उतना ज़्यादा योग्य एक सेना नायक नहीं था। अब आप जब योग्य नहीं होगा इंसान तो अब क्या करेगा, वो सबको खुश करने का जो है वो प्रयास करेगा। तो इसके लिए इसने क्या किया, तुष्टिकरण की नीति अपनाई। और फिरोज शाह तुगलक था, था कौन बेसिकली, जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसका चचेरा भाई था, ये भी आपको याद रखना है। तो इसने नीति अपनाई तुष्टिकरण की नीति, सबको खुश करो। इसके अंदर इसने क्या किया, जो अमीर थे उनको खुश किया, गरीबों को खुश किया, जो उलेमा वर्ग था उनको खुश किया। उनको खुश करने के लिए इसने क्या किया, धार्मिक संकीर्णता की नीति अपनाई। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, धर्मांध सुल्तान कहा जाता है। अब धार्मिक संकीर्णता की नीति अपनाने के लिए इसने क्या किया, जो मौलाना थे या जो उलेमा वर्ग था उसको ज़्यादा से ज़्यादा शासन के अंदर हस्तक्षेप करने दिया। तो इसीलिए इसने इस्लामी जो कानून है उनके अनुसार शासन किया। फिर उसने क्या किया, फिर जो गैर इस्लामी जो जनता है उसके ऊपर उनका जो है उत्खनन करना शुरू कर दिया। अनेक जो है इसने मंदिर जो है तोड़े, ठीक है ना, मंदिरों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। उसके अलावा इसने क्या किया, जो गैर मुस्लिम थे उनके ऊपर जो टैक्स लगता था आपका, आ, लेकिन इसने खास बात ये की कि जो कर थे वो इस्लाम के कानून के हिसाब से लगाए, ठीक है ना। तो इस्लाम के कानून के अनुसार के चार कर लगाए जा सकते थे, जिनमें क्या क्या होते थे, खराज होता था आपका, खुम्स होता था, जजिया होता था और जकात होता था, ठीक है। तो जजिया था जो दोस्त था वो भी इसने शुरू किया। तो फ्रेंड्स जो जजिया होता था वो गैर मुसलमानों से लिया जाता था और जो जकात होता था वो मुसलमानों से लिया जाता था। कितना, उनकी जितनी इनकम होती थी उसका दो ढाई परसेंट के आसपास, ठीक है। तो इस तरीके से इसने किया। उसके अलावा खराज जो है वो भूमि जो हाउस टैक्स है उस पर लिया जाता था। खुम्स जो है वो युद्ध में जो माल लूटा जाता था उस पर लिया जाता था। इस तरीके से इसने जो है चार टैक्स लगाए, इस्लामी कानूनों के हिसाब से इसने काम किया। और इसके अलावा जो दोस्तों इसने भयंकर जो काम किए हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट है वो है नहरों का जाल। बहुत ज़्यादा इसने नहरें बनवाई, पांच बड़ी इसने नहरें बनवाई थी, ठीक है। तो नहरों का एक तरह से इसने जाल बिछा दिया था, सिंचाई व्यवस्था को काफ़ी मजबूत किया, कुएं भी नए नए खुदवाए थे इसने। अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट में तो इसने बहुत बड़े बड़े जो काम किए, जैसे कि पीडब्ल्यूडी जो डेवलप विभाग है उसका इसने स्थापना की। लोक निर्माण विभाग जिसको कहा जाता है उसमें इसने फिर अलग अलग जो है फिरोज शाह कोटला हो गया, फतेहाबाद हो गया, फिरोज शाह हो गया, फिरोजाबाद हो गया, इन सब शहरों का जो है इसने निर्माण करवाया। उसके अलावा जो है बाग यानी बगीचे जो है उनका भी शौकीन था, ठीक है ना। तो बगीचों का भी इसने निर्माण किया है, जैसे एक कहते हैं कि एक हज़ार से ज़्यादा इसने फलों के बगीचे लगवाए थे। फिर उसके अलावा दोस्तों इसने क्या किया, दीवान ए बंदगान की स्थापना की। दीवान ए बंदगान क्या था बेसिकली, ये आपका जो दास होते थे उनका उनका ही एक डिपार्टमेंट था दासों का। कहते हैं कि इसके पास जो है वो एक लाख अस्सी हज़ार दास थे, ठीक है ना, अस्सी हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार गुलाम थे या दास थे, जो भी कह सकते हैं आप, ठीक है। उसके अलावा जो है ये इसने जो है वो गरीब जो लोग थे या उनकी मदद भी ये काफ़ी करता था, तो इसीलिए इसका इसने एक दारुल सफ़ा नाम का एक निःशुल्क खैराती दवाखाना स्थापित किया था, ठीक है। तो ये इसके कुछ खास बात है। लेकिन चूंकि इसकी धार्मिक जो है संकीर्णता की नीति थी, इसलिए इसने जो है वो कांगड़ा का जो ज्वालामुखी मंदिर था वहाँ पर से इसने कुछ दस्तावेज चुरा लिए थे। फिर जगन्नाथ मंदिर को भी इसने लगभग आधा जो है तोड़ दिया था। तो इस तरीके से काफ़ी जो है नुकसान इसने पहुंचाया था। तेरह सौ अट्ठासी में फाइनली इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये था आपका फिरोज, ठीक है। तो फिरोज के बाद जो है वो जितने भी शासक इसमें आए वो कुछ काम के नहीं थे, वो सारे अयोग्य थे, तो उनके बारे में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उसमें जो उसके बाद जैसे गयासुद्दीन तुगलक शाह सेकंड आया, फिर अबू बकर आया, फिर नसरुद्दीन मोहम्मद आया, फिर आपका अलाउद्दीन सिकंदर शाह आया और अंत में नासिरुद्दीन मोहम्मद आया, ठीक है। तो इस तरीके से जो दोस्तों नासिरुद्दीन मोहम्मद जो है वो तुगलक वंश का अंतिम शासक था, ये आपको याद रखना है। तो ये था हमारा तुगलक वंश। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट आपका तैमूर, तैमूर का आक्रमण। तो दोस्तों ये तैमूर जो है ये इसी के टाइम पर जो है तेरह सौ तुगलक वंश के टाइम पे ही तेरह सौ अट्ठानवे में इसने फाइनली आक्रमण किया। ये कहाँ से आया था? ये मध्य मध्य मिडिल ईस्ट जो है वहाँ से आया था, मध्य एशिया जिसको कहते हैं, मिडिल ईस्ट एशिया, वहाँ से आया था ये। तो इसका असली नाम, पूरा नाम है तैमूर लंग। इसने तेरह सौ अठानवे में अटैक किया। कहते हैं कि इसने दिल्ली पर आक्रमण किया, वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों को कत-, लो, निर्दोष लोग थे उनका कत्ल किया, लूटपाट की, जो है वो जितना जितना लूट सकता था उतना सब इसने लूटा, ठीक है ना। दिल्ली पर जो है इसने, और दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा हुआ, नासिरुद्दीन महमूद, तो वो तो वैसे ही कमज़ोर शासक था, तो वो कुछ भी नहीं कर पाया। सोचो ना कि वो दिल्ली कितना कमज़ोर शासक रहा होगा कि जब दिल्ली के शासन पर वो बैठा हुआ और बाहर से आक्रमणकारी जो आकर उसने इस प्रकार की लूटपाट कर ली।
अब जो है इसकी पूरी मदद की किसने, खिज्र खान ने। खिज्र खान ने सोचा कि मैं गद्दी को हासिल करूंगा और इसीलिए इसने खिज्र खान ने उसकी मदद की और फाइनली खिज्र खान को ये शासन सौंप कर अपना माल लेकर निकल लिया, ठीक है। तो इस प्रकार से इसने सैयद वंश की स्थापना की फाइनली, ठीक है। तो फिर सैयद वंश में जितने भी शासक आए थे वो कुछ काम के नहीं है, ठीक है। उन्होंने कुछ खास काम जो है वो किए हैं, लेकिन वो पूछे नहीं जाते हैं क्योंकि वो कुछ खास नहीं है। अब नेक्स्ट है आपका पास, सीधा सीधा हम देखेंगे लोधी वंश, जो कि चौदह सौ इक्यावन से लेकर चौदह सौ सॉरी पंद्रह सौ छब्बीस, यानी कि जब तक बाबर का अटैक होगा तब तक पूरा का पूरा आपका लोधी वंश का शासन चलेगा, ठीक है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट जो है इसका याद रखना है। सबसे पहले हम बात करेंगे स्थापना की। तो स्थापना किसने की, वो है बहलोल लोधी, ठीक है। तो बहलोल जो लोधी है वो ही इसका किसका, लोधी वंश का संस्थापक माना जाता है और पहला अफगान वंश था ये, ये याद रखना। इससे पहले जो थे वो कौन थे, तुर्क थे, लेकिन ये पहला अफगान वंश था जो दिल्ली के अंदर जिसने शासन किया था, ठीक है। सबसे बड़ी बात की जो लोधी साम्राज्य है उसके अंदर सबसे लंबे शासन तक शासन करने वाला कौन है, बहलोल लोधी है, जो कि चौदह सौ इक्यावन से लेकर चौदह सौ उनब्बे लगभग अड़तीस वर्षों का इसका शासन है, तो ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि कितना लंबा इसने जो है वो शासन किया, अड़तीस वर्ष ने इसने शासन किया। फिर इसकी जो नीति थी वो भी क्या थी, असहिष्णुता की नीति थी, ठीक है। अब इसने जो है वो किया, बहलोली नाम के जो है वो चांदी का सिक्का इसने चलाया था। अब दोस्तों इस प्रकार से जो है इसमें कुछ खास नहीं था बहलोल के बारे में। अगला जो है वो है सिकंदर लोदी, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिकंदर लोदी का चौदह सौ उनब्बे से लेकर पंद्रह सौ सत्रह तक जो है वो शासन चला। सिकंदर जो जो लोदी था वो लोदी वंश का सबसे ज़्यादा जो है योग्य शासक माना जाता है, ठीक है। और इसने गज ए सिकंदरी नाम का एक पैमाना चलाया था, ठीक है। तो गज ए सिकंदरी जो है बेसिकली जो लैंड था उसका, उसको मापने का एक तरह से पैमाना था, भूमि पैमाइश का पैमाना था, भूमि को मापने का पैमाना था क्या ये गज ए सिकंदरी, ठीक है। तो इस तरीके से इसने किया। फिर ये धार्मिक रूप से असहिष्णु था, ठीक है, इसीलिए इसने क्या किया, बहुत सारी जो है मंदिरों को तोड़वाया, मूर्तियों को नष्ट करवाया। कहते हैं कि ज्वाला नागरकोट का जो ज्वालामुखी मंदिर था उसको इसने जलवा दिया। फिर उसके अलावा इसने क्या किया कि जो गैस गैर इस्लामी लोग थे उन पर जजिया लगाया। फिर जो है और भी बहुत सारे इसने काम किए, ठीक है। तो इस तरीके से धार्मिक रूप से ये असहिष्णुता की नीति इसकी चली थी। पंद्रह सौ चार में फाइनली जो है अकबर इसने आगरा आगरा की जो है वो स्थापना की, आगरा शहर की, ठीक है। और पंद्रह सौ छह में ही इसने इसको अपनी राजधानी बनाया, ठीक है ना। तो राजधानी इसने शिफ्ट की कहाँ पर, आगरा में। इस प्रकार से दोस्तों ये आपका हो गया सिकंदर लोदी, ठीक है। सिकंदर लोगी लोदी को एक के बारे में एक चीज़ और याद रखना आप कि इसे उसे गुरु गुलरुखी के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। किसके नाम से, गुलरुखी, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी सिकंदर लोदी के समय में।
और आपका जो दिल्ली का जो लोधी गार्डन है उसके बारे में सुना होगा आपने, कई लोग गए भी होंगे वहाँ पर। तो वो जो लोधी गार्डन है वहाँ पर सिकंदर लोधी की कब्र है, ठीक है ना, मतलब मकबरा है, और वो दोहरे गुंबद वाला है, ठीक है, तो वो उसी टाइम का है। अब आगे हम बात करेंगे इब्राहिम लोधी की। इब्राहिम लोधी 1517 से लेकर 1526 के अंदर इसने शासन किया। तो फाइनली जो है दोस्तों इब्राहिम लोधी ने क्या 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 देखते हैं। लोधी वंश का जो है ये अंतिम शासक था, ये बात आपको याद रखनी है। और इसके टाइम पर जो इसने सबसे पहले क्या किया, जो जो ये सरदार थे शक्तिशाली, इनके दमन की नीति अपनाई। अब जब इसने इनके दमन की नीति अपनाई तो उससे क्या हो गया, सरदार जो है उसने उनके अंदर भी एक रोष आ गया, मतलब उनको इसने एक तरह से नाराज़ कर दिया, ठीक है। तो उन्होंने भी फिर साजिश रचनी शुरू कर दी। तो इसने जो जो अफगान सरदार था दौलत खां लोधी, जो कि उस टाइम पर पंजाब का सूबेदार था, और एक इब्राहिम का चाचा था आलम शाह, इन दोनों ने मिलकर क्या किया, एक साजिश रची। इन्होंने कहा कि हम क्या करेंगे, बाबर को आमंत्रित करेंगे और इसके इसको गद्दी से हटाएंगे। उन्हें लगा था कि बाबर आएगा, इसको हटाएगा, फिर निकल लेगा और फिर हमें गद्दी सौंप देगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ठीक है ना। तो इस तरह से फाइनली जो है जब इन्होंने बाब, बाबर को बुलाया यहाँ से यहाँ पे अटैक के लिए, बाबर आया, बाबर ने जो है इसके साथ लड़ाई लड़ी 1526 में इब्राहिम लोदी और बाबर, इन दोनों का युद्ध हुआ, जिसको कि फेमस पानीपत का प्रथम युद्ध के नाम से जाना जाता है, ठीक है। फाइनली पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ वो इन दोनों के बीच हुआ, काफ़ी बड़ा युद्ध चला और फाइनली जो है इब्राहिम लोदी युद्ध में मारा गया बाबर के हाथों। जब बाबर बाबर यहाँ आया तो बाबर ने देखा भाई यहाँ तो बहुत अच्छा है, मैं वहाँ क्या कर रहा हूँ, तो मैं यहीं बस जाता हूँ यहाँ पे। उसने देखा ठीक है यहाँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से फिर बाबर ने यहीं बसने का निर्णय लिया और उसने यहाँ पर मुगल वंश की स्थापना की, ठीक है। तो 1526 के बाद तो आप जानते हैं मुगल मुगल शासन चलेगा, ठीक है। अब युद्ध में एकमात्र जो है मारा जाने वाला जो है दिल्ली सल्तनत का सुल्तान जो है वो भी कौन था, वो भी यही था। तो ये भी बात आपको याद रखनी है। तो इस तरीके से दोस्तों ये था हमारा पूरा का पूरा दिल्ली सल्तनत, ठीक है। I hope आप लोगों को आप आज का वीडियो जो है अच्छा लगा होगा। अब नेक्स्ट जो है मैं वीडियो के अंदर एक वीडियो के अंदर आपका मुगल जो है वो पढ़ा दूंगा, फिर सीधा हम मॉडर्न इंडिया को पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much, good night.